हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं कंचन शर्मा और मेरे चैनल पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं Valentine's day special eggless red velvet cream cheese brownie की रेसिपी, जो दिखने में तो सुंदर है ही, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी है। और इसे मैंने बहुत ही इजी एंड सिंपल तरीके से आपके साथ रेसिपी शेयर की है। एगलेस है, विदाउट ओवन है, तो इसे आप आसानी से घर पर बना सकते हैं, किसी तरीके की कोई दिक्कत नहीं आएगी और खाने में तो ये ज़्यादा स्वादिष्ट है ही। इससे पहले भी जो है मैंने मेरे चैनल पे eggless red velvet cake की रेसिपी शेयर की हुई है, आप वो रेसिपी भी जाकर देख सकते हैं। तो चलिए बिना देर किए आज की हमारी ये रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हमें ब्राउनी बनाने के लिए जो है ड्राई इंग्रेडिएंट को छानकर रेडी करने होंगे। इसके लिए हमने यहाँ पर बाउल के ऊपर एक छन्नी रखा है, इसमें हम डालेंगे थ्री फोर्थ कप मैदा और टू टेबल स्पून हम इसमें ऐड करेंगे कोको पाउडर और थ्री फोर्थ टी स्पून हम ऐड करेंगे बेकिंग पाउडर। बेकिंग सोडा हमें ऐड नहीं करनी है, बेकिंग पाउडर ही हम ऐड करेंगे। और चुटकी भर हम डालेंगे यहाँ पर नमक और इन सभी को हमें अच्छे से छान लेना है ताकि इसमें कोई गुठली वगैरह हो, सारा जो है छान कर अलग हो जाए। और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं ताकि सारी चीज़ें जो है आपस में अच्छे से मिक्स हो जाए। तो इस तरीके से जो है हमें मिक्स कर लेने हैं। देखिए ये हमारा ड्राई इंग्रेडिएंट रेडी है, इसे हम रख देते हैं। और यहाँ पर हमने ये केक टिन लिया है, इसमें हम वन टीस्पून तेल डालेंगे और इसे हम अच्छे से ब्रश कर लेंगे। इसमें हम ब्राउनी को बेक करेंगे। तो ये सारी जो तैयारियां हैं आपको पहले से ही कर लेनी है। तो देखिए हमने अच्छे से इसे ब्रश कर लिया है ऑयल से और अब हम इसे रख देते हैं। यहाँ पर हमने ये बाउल लिया है, बाउल में हम ऐड करेंगे क्रीम चीज़। तो यहाँ पर ब्राउनी के ऊपर की जो क्रीम चीज़ वाली लेयर है वो हम तैयार करेंगे। तो इसके लिए हमने यहाँ पर आधा कप जो है क्रीम चीज़ लिया है। ये होममेड क्रीम चीज़ है, आप चाहे तो मार्केट वाला भी ले सकते हैं। तो यहाँ पर सारी मेजरिंग मैं जो है कप से ही आपको बता रही हूँ, जिससे आपको आसानी हो, किसी तरीके की कोई दिक्कत ना आए, आप आसानी से इसे बना सको। तो यहाँ पर हमने बाउल में क्रीम चीज़ को निकाल लिया है और यहाँ पर ये इलेक्ट्रिक बीटर हमने लिया है, इसे हम बीट करेंगे दो से तीन मिनट के लिए। अगर आपके पास इलेक्ट्रिक बीटर ना हो तो आप नॉर्मल हैंड विस्कर की सहायता से भी इसे बीट कर सकते हैं। तो इस तरीके से हम इसे जो है दो से तीन मिनट के लिए बीट करेंगे जब तक कि इसका जो टेक्सचर है एकदम क्रीमी ना हो जाए। तो इस तरीके से जो है हमने इसे बीट कर लिया है और अब हम इसमें one tablespoon cornflour add करेंगे और वन फोर्थ कप हम यहाँ पर कंडेंस मिल्क ऐड करेंगे। इसके जगह पर आप शुगर पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। और यहाँ पर half teaspoon vanilla essence हमने ऐड किया है और इसे हम फिर से बीट कर लेते हैं जब तक कि ये एकदम जो है क्रीमी ना हो जाए। सारी चीज़ें हमें जो है अच्छे से मिक्स कर लेनी है इस तरीके से और धीरे धीरे देखेंगे कि इसका जो टेक्सचर है एकदम क्रीमी हो जाएगा।
तो इस तरीके से हमें जो है इसे दो से तीन मिनट के लिए अगेन बीट कर लेनी है। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये अच्छे से बीट हो गई है। मैं एक बार इसे मिक्स कर लेती हूँ। तो देखिए एकदम क्रीमी लग रही है। आप चाहे तो यहाँ पर हाफ या वन टेबल स्पून जितना मिल्क भी ऐड कर सकते हैं। तो मुझे ये थोड़ा सा जो है थिक लग रही है तो मैं यहाँ पर हाफ टेबल स्पून की जितना मिल्क ऐड कर देती हूँ और इसे हम मिक्स कर लेंगे। देखिए इस तरीके से। तो ये हमारा जो है ब्राउनी के ऊपर की जो है क्रीम चीज़ की लेयर वाली मिक्स जो है तैयार हो चुकी है। इसे हम रख देते हैं साइड में और चलते हैं अपने नेक्स्ट प्रोसेस में। तो यहाँ पर हमने ये दूसरा बाउल लिया है, इसमें हम ऐड करेंगे one third cup unsalted white butter हमने लिया है। आप चाहे तो यहाँ पर सॉल्टेड बटर भी ले सकते हैं। ये नॉर्मल रूम टेम्परेचर का है, हमने इसे जो है चिल्ड नहीं लेना है, इस तरीके से रूम टेम्परेचर पर ही हमें लेना है। और इसमें हम one fourth cup caster sugar add करेंगे, आप चाहे तो शुगर पाउडर भी ले सकते हैं। और इन दोनों को हमें अच्छे से बीट कर लेना है जब तक कि सारी चीज़ें जो है आपस में अच्छे से मिक्स ना हो जाए। तो यहाँ पर हम इसे दो से तीन मिनट के लिए बीट कर लेते हैं जब तक कि चीनी बटर जो है मिक्स ना हो जाए। और उसके बाद हम इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लेते हैं इस तरीके से। और अगेन हम बीट करेंगे इसे, तो इससे हम एक मिनट के लिए फिर से बीट कर लेते हैं। हमें चीनी और बटर को हमें अच्छे से जो है मिक्स कर लेना है। और उसके बाद अब हम यहाँ पर ऐड करेंगे कंडेंस मिल्क। तो यहाँ पर हमने ये वन फोर्थ कप जो है कंडेंस मिल्क लिया है, ये होममेड कंडेंस मिल्क है। अगर आपको इसकी रेसिपी चाहिए तो मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। कंडेंस मिल्क से हमारी ब्राउनी का टेस्ट और टेक्सचर दोनों ही बहुत ही अच्छा आएगा। अगर आपके पास ये ना हो तो आप इसके जगह पर दही का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम ये half tea spoon vanilla essence डाल देते हैं फ्लेवर के लिए और इन सभी को हमें अच्छे से बीट कर लेना है अगेन जब तक कि इसका टेक्सचर जो है एकदम क्रीमी ना हो जाए। देखिए इस तरीके से हमने जो है इसे तीन से चार मिनट के लिए अच्छे से बीट कर लिया है और देख सकते हैं पहले से इसका कलर जो है एकदम लाइट हो गया है और काफ़ी क्रीमी हो गई है। तो इसी तरीके का हमें जो है चाहिए। तो यहाँ पर हमने इसे अच्छे से बीट कर लिया है और इसे हम मिक्स कर लेते हैं। और अब हम जो है इसमें ऐड करेंगे फूड कलर। तो यहाँ पर हमने रेड जेल कलर लिया है, देख सकते हैं। हमें लिक्विड कलर ऐड नहीं करना है, जेल कलर ही ऐड करना है। तो यहाँ पर हमने ये वन टीस्पून जो है रेड जेल कलर ऐड कर दिया है और इसे हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। देखिए कितना सुंदर सा रेड सा कलर जो है आ चुका है इसमें। और उसके बाद अब हम यहाँ पर ऐड करेंगे, हमने जो ड्राई इंग्रेडिएंट छान कर रखा था ना, वो हम इसमें ऐड करेंगे। तो हमें एकदम से जो है पूरा ऐड नहीं करना है, हम थोड़ा थोड़ा करके जो है ये ऐड करेंगे। और इसे हम कट एंड फोल्ड मेथड से ही इस तरीके से मिक्स करेंगे। और अगेन हम थोड़ा सा फ्लावर फिर से ऐड करेंगे और थोड़ा सा हम बचा लेंगे, फिर से हम लास्ट में ऐड करेंगे। तो इसे हम फिर से इसे मिक्स कर लेते हैं, देखिए।
और लास्ट में हम सारा जो है फ्लावर ऐड कर देते हैं और इसके साथ ही हम ऐड करेंगे तीन से चार टेबल स्पून मिल्क। मिल्क भी हमारा जो है रूम टेम्परेचर पे ही है और इसे भी डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ध्यान रखें हमें ओवर मिक्सिंग भी नहीं करनी है। इस तरीके से हमें जो है इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। ये हमारा जो ब्राउनी का बैटर है बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो हमने जो ऑयल से ब्रश करके मोल्ड रखा था उस मोल्ड में हम इसे जो है ट्रांसफ़र करेंगे। तो यहाँ पर हम ये बैटर डाल देते हैं इसमें। लास्ट में थोड़ा सा जो है दो तीन टेबल स्पून के जितना हमें बैटर बचा लेनी है, इसका इस्तेमाल हम लास्ट में करेंगे। तो यहाँ पर हमने ये बैटर को इस तरीके से डालना है और अच्छे से हमें चारों ओर इवनली स्प्रेड करना है। देखिए इस तरीके से हम इसे अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे चारों ओर। और यहाँ पर हमने ये दो तीन टेबल स्पून बैटर बचा लिया है। तो यहाँ पर देखिए हमें इस तरीके से इक्वली स्प्रेड कर लिया है और इसे दो तीन बार अच्छे से टैप कर लेंगे। उसके बाद हमारा ये सेकेंड लेयर जाएगी जो हमने क्रीम चीज़ के साथ तैयार की थी। तो इसे हमें एक बार अच्छे से इस तरीके से फेंट लेना है और उसके बाद हमने इसे जो है पाइपिंग बैग में भर लिया है, देख सकते हैं। और अब हम इसके ऊपर जो है ये सेकेंड लेयर डालेंगे। तो यहाँ पर मैंने जो है पाइपिंग बैग में डालकर कर रही हूँ। आप चाहे तो डायरेक्ट भी कर सकते हैं, लेकिन पाइपिंग बैग से हमारा जो काम है वो आसान हो जाता है और काम हमारा मैशी भी नहीं होता है। तो इस तरीके से हमें जो है इसकी सेकेंड लेयर को तैयार करनी है, पूरे हमें इसे कवर कर लेनी है। देखिए सारा जो है हम क्रीम चीज़ वाला बैटर जो है इसके ऊपर डाल देंगे और एक स्पून की सहायता से हमें इसे जो है इवनली स्प्रेड कर लेना है। देखिए चारों ओर इक्वली हमें जो है स्प्रेड करनी है। और उसके बाद हमने जो थोड़ा सा जो है बैटर बचा कर रखा था ब्राउनी वाला, वो हम जो है स्पून की सहायता से थोड़ा थोड़ा जहाँ तहाँ हम जो है इसे डालेंगे। देखिए इस तरीके से जो है डालना है और एक टूथपिक की सहायता से हमें जो है इसके ऊपर डिज़ाइन बना लेनी है। तो यहाँ पर देखिए ये काम जो है थोड़ा सा मैशी लग रहा होगा आपको इस वक्त, लेकिन जब ये बेक होकर निकलेगी तो बहुत ही सुंदर ये डिज़ाइन लगेगी। तो देखिए इस तरीके से हमने जो है टूथपिक की सहायता से डिज़ाइन बना लिया है। ये बेक होने के लिए बिल्कुल रेडी है। तो यहाँ पर हम इसे जो है कढ़ाई में बेक करेंगे। तो कढ़ाई में हम ये स्टैंड रख देते हैं और इसे कवर करके 10 मिनट के लिए मीडियम हीट पर हम इसे प्री हीट करेंगे। आप चाहे तो इसे ओवन में भी बेक कर सकते हैं। 10 मिनट बाद देख सकते हैं हमारा जो कढ़ाई है अच्छे से गर्म हो चुका है। इसमें हम ये मोल्ड डाल देते हैं और इसे हम ढककर 50 से 55 मिनट के लिए लो फ्लेम पर बेक करेंगे। तो इसे हम इसी तरीके से जो है बेक होने देते हैं। देखिए पूरे 55 मिनट हो चुके हैं और यहाँ पर हमारा जो ब्राउनी है बहुत ही अच्छे से बेक हो चुका है। देख सकते हैं दिखने में भी बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रही है। तो मैं यहाँ पर आपको टूथपिक से भी दिखा दे रही हूँ। देखिए इजी ये क्लीन निकल रही है, बहुत ही अच्छे से बेक हो चुकी है। तो यहाँ पर हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे हम निकाल लेते हैं। तो हम 10 से 15 मिनट के लिए इसे मोल्ड में ही ऐसे ही छोड़ देंगे। जब ये ठंडी हो जाएगी तब हम इसे डीमोल्ड करेंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं 15 मिनट के बाद जो है हम इसे इस तरीके से साइड साइड जो है अलग कर लेंगे चाकू से, ताकि हमारा जो ब्राउनी है ईजिली डीमोल्ड हो जाए।
तो इस तरीके से चारों ओर हमें जो है अलग कर लेनी है और इसे हम इस तरीके से डिमोल्ड कर लेंगे। देखिए कितनी आसानी से ये डिमोल्ड भी हो गई है। बहुत ही सुंदर जो है हमारी ब्राउनी बनकर तैयार हुई है, देख सकते हैं। तो मैं यहाँ पर आपको इसे कट करके भी दिखाऊंगी। तो यहाँ पर हम इसे जो है इस तरीके से स्क्वायर पीसेस में कट कर ले रहे हैं। अगर आपके पास हार्ट शेप की कुकी कटर हो तो आप उससे भी कट कर सकते हैं हार्ट शेप में ब्राउनी को। तो जिस चाहे आकार में आप इसे जो है कट कर सकते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं इसका अंदर का टेक्सचर कितना अच्छा आया है, एकदम केकी और चीजी दोनों है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है खाने में। तो यहाँ पर आप चाहे तो इसे ऐसे ही सर्व कर सकते हैं या फिर आप इसके ऊपर जो है वनीला आइसक्रीम डालकर भी सर्व कर सकते हैं। दोनों ही तरीके से ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है और इसे बनाना भी बहुत ही ज़्यादा आसान है। तो फ्रेंड्स, देर किस बात की है, वैलेंटाइंस डे आने वाली है, इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इससे भी पहले जो है मैंने मेरे चैनल पर कई सारी वैलेंटाइन डे रेसिपी जो है शेयर की हुई है, आप वो रेसिपी भी चेक कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, कैसी लगी आज की हमारी ये वीडियो मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। मेरे चैनल पर नए हैं, मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हो, मेरी ऐसी ही और रेसिपीज़ देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे मेरी नई वीडियोस की अपलोड की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फिर से एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for watching.